Hi guys, welcome to my Artshaala studio. कैसे हो? आज की जो वीडियो है हमारी, वो हम जो आपने एंट्रेंस एग्ज़ाम की तैयारी करनी है उसमें आपने कौन-कौन सा आपके पास material होना चाहिए, कौन-कौन सा सामान आपके पास होना चाहिए जिससे आप तैयारी में तैयारी करोगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, जहाँ आपको मतलब इजी रहेगा, अच्छा रहेगा आपके लिए, वो आज मैं बता रहा हूँ। तो क्या था कि मेरे को काफ़ी लोगों के बार बार मैसेज आते थे, ये सामान सर, ये सामान, ये क्या क्या होता है, कौन सा कौन सा सामान लेना है हमने। तो इसलिए मैंने सोचा कि एक वीडियो ही बना के हम डाल देते हैं, ठीक है, कि ताकि ये एक आधे की प्रॉब्लम नहीं है, बहुत सारे बच्चों की प्रॉब्लम है, क्योंकि आपको सामान के बारे में नहीं पता होता। हम गलत प्रैक्टिस करते रहते हैं, गलत चीज़ों पर प्रैक्टिस करते रहते हैं, गलत तरीके से प्रैक्टिस करते रहते हैं, जिस जो बाद में जाके हमें एंट्रेंस में पता चलता है कि यार ये तो गलत हो गया, मैंने तो प्रैक्टिस ही और तरीके से की थी। तो उसके बारे में पहले हम बात करते हैं पेंसिल्स के। पेंसिल्स मैं रिकमेंड करता हूँ स्टेडलर की पेंसिल। अगर आपका बजट अलाउ करता है तो आप ये पेंसिल लें। डबल ई इसका जो जैसे six B, eight B, nine B होता है, इसका डबल ई ये है, शेड है, जो एक्स्ट्रा डार्क होती है, फुल डार्क होती है, ठीक है। अगर डबल ई आपको नहीं मिलता तो आप एट बी भी ले सकते हो, वो भी अच्छा होता है, डार्क होता है, ठीक है। तो ये ऑलमोस्ट सत्तर से अस्सी रुपये के बीच बीच में आ जाती है। तो अगर आप ले सकते हो तो यही पेंसिल लो, यही पेंसिल से प्रैक्टिस करो, अच्छा रहेगा आपके लिए। अगर आप नहीं अफोर्ड कर सकते, ये इतने पैसे नहीं एक पेंसिल पे लगानी है, तो आप आर्ट लाइन कंपनी की एक पेंसिल्स आती है, ठीक है, तो उसको आप ले सकते हो। Art line pencil, art line company की टेन बी पेंसिल्स आती है, ठीक है, तो आप टेन बी ले सकते हो। वो दस रुपये की एक पेंसिल आती है, दस या बारह रुपये की एक पेंसिल होगी, तो वो आप ले सकते हो, उससे प्रैक्टिस कर सकते हो। उसका भी रिज़ल्ट अच्छा है, डार्क है काफ़ी। तो ये पेंसिल्स की बात है, इन दोनों में से आप कोई भी पेंसिल यूज़ कर सकते हो, ये आपकी मर्ज़ी, आपके बजट के ऊपर है। और आगे बात आती है शीट की। तो शीट में आप कार्ट्रिज शीट लीजिए जितना हो सके, जहाँ से भी मिलती है आप, अगर आपको दूर से मिलती है तो एक ही बारी जाके इकट्ठे ही चार पाँच सौ की शीट ले आएँ आप, ठीक है। तो वो दस से पंद्रह रुपए के बीच में एक शीट होती है कार्ट्रिज शीट, तो आप वो ट्राई करें, उसको यूज़ करें प्रैक्टिस के टाइम। वो फुल शीट होती है कार्ट्रिज की, जैसे हम चार्ट पेपर लेते हैं पाँच छः रुपये का आता है, तो चार्ट पेपर को हम हाफ कर दें, ठीक है, हाफ करके जितना वो साइज बनेगा तो उस पर आपने प्रैक्टिस करनी है। मतलब एक शीट फुल होगी, उसको दो बना लें काट के, तो उस पर आप प्रैक्टिस करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। क्योंकि आगे जाके एंट्रेंस एग्ज़ाम में आपको उसी पे प्रैक्ट एंट्रेंस एग्ज़ाम उसी शीट पे ही देना है। कार्ट्रिज शीट मिलेगी वहाँ पे और आपको हाफ इम्पीरियल मिलेगी, तो आप प्रैक्टिस भी हाफ इम्पीरियल पे ही घर पे करोगे। अगर मेरे पास कोई आता है बच्चा तो उसको भी मैं प्रैक्टिस हाफ इम्पीरियल पे कराता हूँ। छोटी पे कभी कभार कर सकते हैं हम, छोटी पे भी, पर आपको हाफ इम्पीरियल पे भी अच्छा हाथ बैठना चाहिए, इसलिए आप हाफ इम्पीरियल यूज़ करो। मतलब फुल शीट का हाफ कर, जब हम हाफ कर देते हैं तो उसको हाफ इम्पीरियल बोलते हैं। तो ये शीटें नॉर्मली मिल जाती है, किसी को नहीं मिलती, कोई बहुत दूर से है, कहीं का मतलब शहर जहाँ पिंड में कहीं पे नहीं मिल रही आपको कार्टर शीट, तो आप नॉर्मल चार्ट पेपर होता है, चार्ट पेपर तो हर जगह से मिल ही जाता है, जो जिसमें बच्चे अपने प्रोजेक्ट्स बनाते हैं, वो वाइट कलर के ले लो आप, ठीक है, तो उस पर आप प्रैक्टिस कर लो, वो भी अच्छा है। तो आगे बात आती है हमारी हमारी पेंसिल होगी, हमारी शीट्स होगी, हमारी वाटर कलर जो हमने कंपोजिशन आनी है हमारी, वो वाटर कलर में करनी है। तो वाटर कलर में ये वाले रिकमेंड करता हूँ कि ये ले लो, ठीक है, बेस्ट है, अच्छे हैं। केक्स के कैमलिन के होते हैं ऐसे, ये वाले वाटर कलर होते हैं, ठीक है, केक्स में आते हैं। तो ये बेस्ट है, सस्ते हैं, दो ढाई सौ के ये आ जाता है, ठीक है। तो इससे प्रैक्टिस करें आप, बेस्ट रहेगा, सबसे अच्छा रहेगा। और आप एंट्रेंस एग्ज़ाम में आप वाटर कलर से ही आप काम करें तो ज़्यादा बेटर है, उसका रिज़ल्ट और अच्छा आ जाता है, ठीक है। और आगे ब्रशेस, आगे बात आती है हमारी ब्रशेस की। ब्रशेस कौन से चाहिए? ब्रशेस आपको राउंड ब्रश लेने हैं, ठीक है। राउंड ब्रश जो गोल होते हैं आगे से, उनकी टिप होती है जो गोल होती है, ठीक है, राउंड। अगर आप दुकानदार को बोलोगे जाके कि हमारे को राउंड ब्रश चाहिए वाटर कलर पे, तो वो दे देगा, उनको पता होता है। राउंड ब्रश चाहिए, आप एक सेट ले लो पूरा, वो भी दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ इतने के बीच में आ जाता है नॉर्मल सेट, नॉर्मल से ब्रशेस होते हैं, तो उस पर आप प्रैक्टिस करने के लिए ठीक है वो, ठीक है। तो वो आप ले सकते हो। उसमें अलग अलग नंबर से होते हैं, जीरो, दो, छः, चार, छः, चार नहीं होता, छः, आठ, दस, बारह ऐसे होते हैं। तो आप ये ले सकते हो और एक बड़ा ब्रश ले सकते हो उसमें आप बीस या बाईस नंबर का एक बड़ा ब्रश चाहिए होगा आपको, ठीक है, वो आप ले सकते हो। तो ये चीज़ें हमारी थी। तीसरी चीज़ थी ब्रश, और चौथी चीज़ आ गई अब अब आ गई तैयारी की बात। तैयारी कैसे करनी है?
बहुत बच्चे अपने फ़ोटो से तैयारी करके जाते हैं या फ़ोटो से ही काम करते रहते हैं, तो आप उनको बाद में पता चलता है कि अरे एंट्रेंस एग्ज़ाम में जब जाके बैठते हैं तो आगे लाइव पड़ा होता है। लाइव इन द सेंस कि आपके ओरिजिनल ऑब्जेक्ट आपके आगे ऐसे रख दिया जाएगा कि इसको ड्रॉ करो, तो फिर वहाँ पे जाके आपको पंगा पड़ जाता है कि यार मैंने तो मतलब प्रॉब्लम लाइव में और फ़ोटो में बहुत फ़र्क है, ज़मीन आसमान का फ़र्क है। फ़ोटो में जो चीज़ इजी है वो लाइव में उतनी मुश्किल है, तो इसलिए आप लाइव प्रैक्टिस करो। आप अपने आगे किसी टेबल पे एक जगह पे साइड पे अपना सेटअप बना लो, घर पे हो जो, तो एक वहाँ पे छोटा सा टेबल रख के उस पर ऊपर शीट रख लो या उसके ऊपर कपड़ा रख लो, तो उसके ऊपर अपने ऑब्जेक्ट रख के उसको स्टडी करो, तो आपको ज़्यादा बेटर रहेगा, आपको इजी हो जाएगा एंट्रेंस एग्ज़ाम में। जब आप आके अपना एंट्रेंस दोगे तो आपको कोई मुश्किल नहीं आएगी, क्योंकि आपने ऑब्जेक्ट को ऑलरेडी स्टडी किया हुआ है, ठीक है, लाइव को। तो इसलिए तो लाइव ऑब्जेक्ट रख के अपनी प्रैक्टिस करना, जो भी करना। और आगे नेक्स्ट बात आती है हमारी कंपोजिशन की। कंपोजिशन लिए क्या क्या चीज़ें स्टडी करनी है हमने, हमने करनी है कंपोजिशन की फिगर ड्राइंग ज़्यादा करनी है। फिगर ड्राइंग जितनी हो सके करो। आप कहीं भी बाहर जाते हो, कहीं भी जाते हो, फ़ोटो क्लिक कर लो किसी मार्केट की, किसी भी जहाँ पे आपको क्राउड थोड़ा ज़्यादा दिखे, लगे कि हाँ यहाँ पे मेरे को काफ़ी फिगर्स मिल जाएंगी, जहाँ आपको लाइव बैठने का आपके पास कभी समय है तो आप उस जगह पे बैठ जाओ जहाँ पे आपको लगता है कि यहाँ पे बहुत सारे मतलब बहुत सारे फिगर्स हैं, बैठे हैं, ये कभी हिले मैं जल्दी हिलेगी नहीं, जैसे सोया कोई सोया हुआ है पेड़ के नीचे, ऐसे कोई कोई भी कुछ भी, ठीक है, तो उसको स्केच करो। आप लाइव कर सकते हो तो वो आपको बहुत अच्छी बात है, अगर लाइव नहीं कर सकते तो उसकी फ़ोटो तो ऑलमोस्ट क्लिक कर लो, तो आप घर आके उसको फिगर ड्राइंग करो, स्टडी करो जितना कर सकते हो, ठीक है। और अपने अपने ही सोच से ही जो टॉपिक होते हैं, अपनी सोच से, अपनी इमेजिनेशन से पहले तो फिगर ड्राइंग की प्रैक्टिस करो, फिर अपनी सोच से उसको बनाओ, अपने आप ही प्रैक्टिस करो, ठीक है। तो इससे आपको कंपोजिशन में काफ़ी हेल्प मिलेगी, आपकी इमेजिनेशन थोड़ी स्ट्रांग होगी, ठीक है। अपने सोच के, अपने इमेजिनेशन से बैठ सोचो कि ऐसे बैठा हुआ लड़का है, वो अपने इमेजिनेशन से बनाना है, देखना नहीं है कहीं से, तो ड्रॉ कोशिश करो ऐसे बनाने की, तो रिज़ल्ट अच्छा आएगा आपको, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें थी जो बतानी थी मैंने, तो जिस जैसे कि प्रैक्टिस ऐसे करनी है आपने, अगर घर पे कर रहे हो, कहीं भी कर रहे हो, तो इस चीज़ के चीज़ों का ध्यान रखना। अगर कोई भी चीज़ पूछनी हो तो मेरे को कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट छोड़ देना भाई, मैं पढ़ लूँगा और उसका रिप्लाई भी ज़रूर करूँगा। अगर वो वो बात मैं वीडियो में नहीं बताई होगी तो मैं ज़रूर रिप्लाई रिप्लाई करूँगा, ठीक है। वीडियो को पूरा देखना ज़रूरी है, क्योंकि बहुत चीज़ें होती है, छोटी छोटी चीज़ें जो हम मिस कर जाते हैं, तो इसलिए वीडियो को पूरा देखा करो।
और आगे शेयर कर दिया करो, किसी आगे और किसी को ज़रूरत होगी तो प्लीज़ उसको भी शेयर करना। आगे कोई बात रह गई हो, कोई कुछ कुछ भी रह गया हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, तो उसके रिलेटेड अगर मेरे को लगेगा कि हाँ ये चीज़ रह गई है बतानी ज़रूरी है तो उसमें मैं वीडियो बना दूँगा। तो आप लोग आगे जाके मेरी क्लासेस भी स्टार्ट है, ऑनलाइन क्लास आप ऑनलाइन ले सकते हो, ठीक है। ऑनलाइन में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको। कई बच्चों को होता है कि नहीं यार ऑनलाइन सीखने को नहीं मिलेगा, अब लगा लगाओगे आगे बच्चे लगा भी रहे हैं तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, बिल्कुल सीखने को मिलेगा और अच्छे से सीखने को मिलेगा, उसकी गारंटी मेरी है, ठीक है। हाँ अगर आप ऑफलाइन आ सकते हो तो वो तो और भी अच्छा है, ऑफलाइन तो और भी बढ़िया है। तो इसलिए आप कोई भी क्लासेस मेरी ज्वाइन करना चाहता है तो वो डिस्क्रिप्शन में नंबर है मेरा, व्हाट्सएप नंबर है, तो उस पर जाके आप मैसेज कर सकते हो, पूछ सकते हो, ठीक है। तो जैसा आपको ठीक लगे। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। अपनी तैयारी जारी रखें, चल ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें, जितनी ज़्यादा हो सके। सब चीज़ें भूल जाओ, सिर्फ खाने पीने पर फोकस करो, क्योंकि ये एंट्रेंस एग्ज़ाम ईजी नहीं है। ये चीज़ अपने दिमाग में रख लेना कि ये इजी नहीं है, जितना आप समझते हो ना उतना इजी नहीं है। और जो बच्चे पिछले साल जहाँ आपके टच में होंगे, जो रह गए होंगे, जिन्होंने तैयारी में थोड़ी कमी रख ली होगी, तो उनको पूछ के देखना कि वो इजी है या नहीं है। तो इसीलिए अगर आपके पास प्रैक्टिस है, आपने प्रैक्टिस अच्छे से की है तो आपके लिए इजी है। अगर आपके पास प्रैक्टिस, आपने प्रैक्टिस की नहीं है, ठीक है, तो आपके लिए बहुत मुश्किल है। तो इसीलिए प्रैक्टिस अपनी जारी रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, सत श्री अकाल, बाय।